लाएट करने वाला है जो कि आपको से लेफ ज्टाट होने वाला है वैसे सेल स्टाट होगे 28 अक्टूबर से लेकिन अगर आपके पास प्लस पर स्टार्ट हो जाएगी मैंनलब आपको 27 अक्टूबर के मिंड नैट से आपके लिए सेल restart हो जाएकि अगर आपको पास flip card का plus membership है तो इस वीडियों बात करने हो लेए हो सारे आइफोन के pricing के बारे मैं और पुछ Apple के प्रोडेस के बारे में बात करूँगा कि इन में आपको कितना प्राइज ड्रोप देखने को मिलने वाला है इस साल के दूसरे सेल में फ्लिप कार्ट की तरफ से वीडियो कौन तो जोरू देखना और हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल पर सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना वहीं अगर आपके पास SBI का credit या debit card है तो आपको इस्टेंट डिसकाउंट देखने को मिल जाएगा तीन से 4000 जो कि आपको इस्पेक्टर प्राइज आपको 38,000 से लेके 39,000 देखने को मिल जाएगा और नेक्स बात करते हैं आइफोन 12 के बारे तो आइफोन 12 का जो भी क्रेंट प्राइजिंग चल रहा है 16,1009 तो इस सेल में आइफोन 12 की प्राइजिंग आपको 53,000 से लेके 54,000 तक देखने को मिल जाएगी और नेक्स बात करते हैं आइफोन आइफोन से की जो भी क्रेंट प्राइजिंग चल रही है 30,000 के राउंड अगर वहीं इस सेल की बात करें तो आपको 27,000 से 28,000 तक देखने को मिल जाएगा वहीं आगर आपके पास SBI के कार्ट अपलाई होगा तो आपको और भी कम प्राइजिंग मतलब आपको 26,000 तक देख देखने को मिल जाएगा अभी इसकी क्रेंट प्राइजिंग चल रही है 12,599 और वहीं इस सेल में आपको इसकी प्राइजिंग आपको 8-9,000 तक देखने को मिल जाएगे और वहीं आपको कुछ डिसकाउंट देखने को मिल जाएगा और वहीं गाइस बात करते हैं M1 चिप वाले MacBook के बारे हैं तो आपको अभी क्रेंट प्राइजिंग इसकी 8,400 प्राइजिंग देखने को मिल जाएगे जो कि आपको इस सेल में आपको 75,000 लेके 78,000 देखने को मिल सकती है वहीं अगर आपको पास काउंट डिसकाउंट SBI तो आपको 72,000 लेके 73,000 इसकी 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 प्रोड़क्स पर आपको प्राइस द्रोप देखने को मिल सकता है इस सेल पर और आपको अगर आइफोन 13 के लिए इंट्रेस हो तो आप जाके फिलिपकार से बाई कर सकते हैं अगर वीडियो पसंद लेगी है दोस्तों अगर वीडियो को लाइक भी कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ओके थैंक यू